हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल cooking India में। आज हम बनाएंगे arbi की सूखी मसाला सब्जी, मसाला arbi. तो ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से बन जाएगी। ये हम बगैर प्याज और बगैर टमाटर के बनाएंगे। तो इसके लिए हमने 300 ग्राम arbi ले ली है और इनको हमने उबाल लिया है। हमने इनमें दो सीटी लगा ली है और इनको ठंडा करने के बाद इन्हें छील लेंगे। तो ये बहुत ही आसानी से छिल जाती हैं। तो इनको सारे इनको अच्छे से छील लें। और आप अगर हाथ से छीलना चाहते हैं तो हाथ से छील लें, वरना आप चाकू की मदद से भी छील सकते हैं। तो सारी अरबियों को इसी तरीके से आप छील लेंगे। बहुत ही आसानी से छिल जाती हैं ये। इनमें ज़्यादा सीटी हमें नहीं लगानी है, हमें इसमें सिर्फ दो या तीन सीटी लगानी है, क्योंकि अगर हम इसमें ज़्यादा सीटी लगा देंगे तो ये arbi सारी गल जाएंगी तो और फिर ये फट जाएंगी, तो उससे ये सारी arbi ख़राब हो जाएंगी और बिल्कुल भी arbi अच्छी नहीं बनेगी। तो इसलिए arbi में सीटी हमें कम ही लगानी है, सिर्फ दो सीटी लगानी है। अगर दो सीटी में ना उबले तो आप एक सीटी एक्स्ट्रा लगा सकते हैं। तो इसके अलावा ज़्यादा सीटी हमें इसमें नहीं लगानी है, क्योंकि arbi बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी गल जाती हैं, तो इसलिए दो ही सीटी लगाएं। तो इसमें जो भी काला काला पार्ट है उसे निकाल दें। तो देखिए सारी arbi हमारी छिल चुकी हैं। जो arbi हमारी ख़राब थी वो हमने निकाल दी है। अब इन्हें हम कट कर लेंगे। तो आप जिस भी साइज़ में arbi को कट करना चाहें वो आप उस तरीके से कट कर सकते हैं। हम इन्हें गोल साइज़ में कट कर लेंगे। सारी अरबियों को हम इसी तरीके से कट कर लेंगे। तो arbi को हम ज़्यादा मोटा कट नहीं करेंगे, ना ही ज़्यादा बारीक कट करेंगे। तो हम इसी तरीके से सारी अरबियों को कट कर लेंगे। देखिए कितनी आसानी से arbi कट हो रही हैं। तो ये बहुत ही आसानी से कट हो जाती हैं। और आप arbi को कट करने से पहले हाथों में तेल लगा लें ताकि arbi फिसले ना। फिर arbi बहुत ही आसानी से कट हो जाती है। arbi हाथों पे चिपकती भी नहीं है और फिसलती भी नहीं है। तो इससे बहुत ही आसानी से आप arbi को कट कर सकते हैं। तो देखिए इसी तरीके से सारी अरबियों को कट कर लें। ये देखिए हमने सारी अरबियों को अच्छे से इसी तरीके से कट कर लेंगे। तो देखिए सारी arbi हमारी कट हो चुकी हैं। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें हम दो बड़े चमचा oil ले लेंगे। तो आप जो भी oil यूज करते हैं आप वो ले सकते हैं। हमने ये सरसों का तेल यूज किया है। तो देखिए इसे अच्छे से गर्म कर लें।
गैस को मीडियम पे ही रखना है। गैस को हमें ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, वरना ऑयल ज़्यादा गर्म हो जाएगा। हमें ऑयल सिर्फ इतना गर्म करना है ताकि इसमें जीरा अच्छे से भुन जाए। तो इसमें हम एक चम्मच अजवाइन ले लेंगे और इसमें हमें एक चम्मच जीरा लेना है। तो अजवाइन से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है arbi में, तो अजवाइन ज़रूर डालें। तो देखिए ना अच्छे हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। गैस को मंदी रखना है, वरना हमारे जीरा और अजवाइन जल जाएंगी। तो देखिए हमारी जीरा और अजवाइन हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें हम हरी मिर्च डाल लेंगे कटी हुई। इसमें हम प्याज और टमाटर का यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि सावन चल रहा है, तो प्याज का हम बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे। बगैर प्याज के ही हम सारी सब्जियां बनाएंगे। तो देखिए प्याज को हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे और गैस को कर देंगे मंदी और इसमें अब हम मसाले डाल लेंगे। तो एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर ले लेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर ले लेंगे और एक चम्मच हम इसमें नमक लेंगे और एक चम्मच हम इसमें एक चम्मच हमें इसमें गर चाट मसाला ले लेना है और एक चम्मच हम इसमें गरम मसाला ले लेंगे, एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ले लेंगे। तो सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। हम सिर्फ मसालों से ही इस, इस सब्ज़ी को रेडी करेंगे, हमने इसमें कोई भी और एक्स्ट्रा चीज़ नहीं डाली है और ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हुई है। तो इसमें अब हम arbi को डाल देंगे जो हमने बॉईल करके कट करके arbi रखी हुई है। तो अरबियों को मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो सारे मसालों को अच्छे से अरबियों में मिक्स कर दें ताकि arbi हमारे अच्छे से मिक्स, arbi मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाएं और मसाले अच्छे से arbi में अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो देखिए मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं arbi में। आप इसी तरीके से बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से इस सब्ज़ी को रेडी कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन के रेडी होती है। तो देखिए इसको हम ढक देंगे। इसको हम दो से तीन मिनट के लिए ढककर रख देंगे ताकि arbi हल्की फुल्की अगर कच्ची हैं तो वो अच्छे से पक जाएंगी। तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुकी हैं। अब हम इस arbi को चेक कर लेंगे कि arbi हमारी बनी है या नहीं। तो arbi हमारी रेडी हो चुकी हैं, अच्छे से बन चुकी हैं। गैस हमने मंदी ही रखी है, वरना arbi हमारी मसाले सारे जल जाएंगे। हमने इसमें और चीज़ यूज नहीं की है, इसलिए गैस मंदी ही रखनी है। अब हम इसमें धनिया कटा हुआ ऐड कर लेंगे। धनिया डालने से बहुत ही सब्जी में बहुत ही टेस्ट टेस्टी फ्लेवर आता है, तो धनिया ज़रूर डालें। तो देखिए सब्जी में धनिया को मिक्स कर देंगे अच्छे से।
ये देखिए सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो आप इसे अच्छे से किसी भी बॉयल में, किसी भी कप में या किसी भी प्लेट में निकाल सकते हैं और आप इसे पूड़ी के साथ, पराठे के साथ या फिर roti के साथ सर्व करें। और ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनके रेडी हुई है हमारी arbi मसाला। और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लग रही है और देखने में भी देखिए कितनी टेस्टी लग रही है। तो आप ज़रूर ट्राई करें और अपनी फैमिली को बनाकर खिलाएं। बगैर प्याज और बगैर टमाटर के ये arbi ki sabji बनाकर खिलाएं ज़रूर। तो देखिए सब्ज़ी हमारी सर्व हो चुकी है और रेडी हो चुकी है। तो आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और हम आपसे आगे मिलते हैं और नई वीडियो के साथ। Thank you.